लास्ट tutorial में हमने देखा था कि यहाँ पे हम लोगो वगैरह कैसे ऐड करेंगे, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई हुई थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मेनू वगैरह सारी चीजें आ रही हैं, लेकिन ये सारी चीजें अभी हम नहीं कर सकते हैं। ये हम इसलिए नहीं कर सकते हैं, ये जो भी सारे पैराग्राफ हैं ये भी हम यहाँ पे क्रिएट नहीं कर सकते हैं। आप यहाँ पे सभी जगह देख सकते हैं, सभी जगह पे एरर शो हो रहे हैं। ये एरर इसलिए शो हो रहे हैं क्योंकि अभी हमारे ब्लॉग के अंदर एक भी पोस्ट नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग करेंगे जो कि आपके ब्लॉग के लिए बेहद जरूरी होती है। तो इस tutorial में हम सारी सेटिंग कर लिया करते हैं, जो भी सेटिंग आपके लिए जरूरी है। तो यहाँ पे हम सेटिंग पे क्लिक करते हैं और सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना टाइटल शो होता है। तो टाइटल आप यहाँ पे देख सकते हैं, अभी यहाँ पे टाइटल शो हो रहा है avsreviews. आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी यहाँ पे आपका सिंपल सा यहाँ पे टाइटल शो हो रहा है avsreviews. इसके साथ में अगर आप और भी कोई चीज और ऐड करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे अभी यहाँ पे ऐड कर दिया all trending products reviews for you, तो आप इस टाइप से यहाँ पे लिख सकते हैं फॉर you और आप इसको सेव कर दीजिए। अब जैसे ही आप यहाँ पे सेव करेंगे, अगर आप इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जहां पे आपका सिर्फ avsreviews आ रहा था, अभी आपका यहाँ पे पूरा इस टाइप से आ रहा है। तो आपको यहाँ पे ये सारी सेटिंग करनी है। फिर आपको यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन ऐड करना है। डिस्क्रिप्शन आपके ब्लॉग के लिए बहुत जरूरी होता है। जब भी आप कोई भी चीज यहाँ पे गूगल में सर्च करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे सिंपल सा सर्च किया Anant vijay soni, तो ये जैसे मेरा नाम है Anant vijay soni, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपका ये एक जो डिस्क्रिप्शन आ रहा है, ये जो डिस्क्रिप्शन है यही आपको यहाँ पे ऐड करना है, ताकि आपके लिए जब भी कोई avsreviews सर्च करे तो एक डिस्क्रिप्शन भी उनको वहां पे शो हो। तो आप यहाँ पे जो भी डिस्क्रिप्शन लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन लिख दिया है, get latest and updated reviews of all tech software products and services. यहाँ पे आपको और भी कुछ लगता है आप उस टाइप से लिख सकते हैं। जैसे मैं इसी को एक और बार यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया करता हूँ। आपको मैं सजेस्ट करूंगा यहाँ पे जैसे कि इन्होंने बोला है कि आप 500 वर्ड तक का लिख सकते हैं। 500 का अगर आप नहीं भी लिखते हैं तो आप यहाँ पे कम से कम 160 करेक्टर का जरूर आप यहाँ पे लिखिए एंड then आपको इसको सेव कर देना है। और जैसे ही आप सेव करते हैं आपको यहाँ पे दिखाई देना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ब्लॉग की लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। अगर आपके ब्लॉग की लैंग्वेज है इंग्लिश है तो आप यहाँ पे इंग्लिश ही छोड़ सकते हैं, और अगर आपकी लैंग्वेज हिंदी है या कोई भी रीजनल लैंग्वेज है तो वो सारी चीजें आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपके में कोई एडल्ट कंटेंट है तो भी आप कर सकते हैं। तो अगर आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो जब भी कोई इंसान आता है तो उसको एक वार्निंग शो होगी कि यहाँ पे जो है इस साइट पे जो है वो आपको एडल्ट कंटेंट मिलने वाला है। तो यहाँ पे अगर आपका सिंपल ब्लॉग है तो आपको इसको नहीं छेड़ना है। एंड then आप यहाँ पे एक फेविकॉन भी ऐड कर सकते हैं। फेविकॉन क्या होता है वो चीज अगर आपको नहीं पता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक ब्लॉगर का एक लोगो यहाँ पे शो हो रहा है, ऊपर आप देख सकते हैं एक लोगो शो हो रहा है, इसी को हम फेविकॉन बोलते हैं। तो ये चीज जो है ये भी आप बाद में ऐड कर सकते हैं और आपको ऐड करना है तो सिंपल सा आपको यहाँ पे जाके और एक यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो जो भी आपने यहाँ पे आपको 100 केबी से कम का डालना है और एक स्क्वायर साइज में आपको क्रिएट करना है कि वो आपका इस टाइप से ही शो हो। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक स्क्वायर टाइप का शो हो रहा है, इसी टाइप से आपका शो होगा। वो चीज आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है एंड then आपको इसको सेव कर देना है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट चीज आती है कि आपको यहाँ पे सर्च इंजन के लिए विजिबल रखना है, तो ये तो ऑब्वियसली बात है कि आप चाह रहे हैं कि आपके जो भी ब्लॉग्स वगैरह हैं वो आपके सर्च इंजन में रैंक हों, तो ये सारी चीजें आपको कर देना है। ये एच टी टी पी एस मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। अभी चूंकि मुझे tutorial बनानी थी और ब्लॉग ओपन नहीं हो रहा था इसलिए मैंने इसको ऑफ करके रखा हुआ है। आपको इसको ऑन कर देना है। जैसे आप अगर रात के टाइम है तो रात को आप इसको ऑन करके छोड़ दीजिए, सुबह तक जब आप सो के उठेंगे तब तक आपका ये चीज एक्टिव हो जाएगी, तो ये भी आप कर दीजिए। अब इसके बाद ये परमिशंस वगैरह आपको सारी सेम टू सेम रखनी है, इसमें आपको कोई भी चेंजेस नहीं करना है। अब यहाँ पर नेक्स्ट चीज आती है पोस्ट, कि आपको अपना जो मेन पेज है उस पर कितनी पोस्ट शो करना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं जब हम यहाँ पे ब्लॉग पे जाते हैं तो यहाँ पे आपकी जो रिसेंट पोस्ट होती है वो रिसेंट पोस्ट आपको कितनी शो करनी है, तो वो आप सेवन कर सकते हैं, टेन कर सकते हैं, फाइव कर सकते हैं, जितनी भी आप रखना चाहें उतनी आप कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे इन्होंने अभी सेवन सेलेक्ट करके रखा है, आप इसको चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे चाह रहा हूँ कि मैं यहाँ पे टेन रखूं तो मैं यहाँ पे टेन सेलेक्ट कर दिया करता हूँ। इसके बाद आपको अचीव फ्रिक्वेंसी जो है वो मंथली ही रखना है, बाय डिफॉल्ट ये मंथली ही रहेगा। फिर आप यहाँ पे पोस्ट टेम्पलेट आपको यहाँ पे ऑप्शनल रखना है, इसकी कोई जरूरत नहीं है। जब भी आप नई पोस्ट क्रिएट करेंगे उसके हिसाब से आपके टेम्पलेट्स चेंज होते रहेंगे। इसके बाद यहाँ पे इमेज लाइट बॉक्स आपको ऑन करना है या ऑफ करना है। जब भी आप किसी भी इमेज पे क्लिक करते हैं तो वो इमेज आपकी यहाँ पे शो होगी नहीं होगी। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं इस इमेज पे अगर हम क्लिक कर रहे हैं तो ये चीज यहाँ पे ओपन नहीं हो रही है। अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो आपकी ये इमेज जो मैंने यहाँ पे क्लिक किया था वो आपकी ओवरले में आ जाएगी, तो आपको इसको बंद करके रखना है। और अगर आप कोई चीज ऐसी ऐड कर रहे हैं कि जैसे कोई चीज छोटी आप दिखा रहे हैं और उसका बड़ा कोई करके देखना चाहें तो आप इसको ऑन भी कर सकते हैं कि कोई उस इमेज पे क्लिक करे और वो बड़ी होके शो हो तो आप इसको ऑन भी कर सकते हैं। तो ये आपकी इच्छा पे डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का कंटेंट यूज कर रहे हैं। बाकी आप यहाँ पे अगर टाइम जोन चेंज करना चाहें तो वो चीज आप कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे इंडिया में हैं तो आप यहाँ पे प्लस फाइव फिफ्टी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं जो कि इंडिया का हुआ करता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये आपका दिखाई दे रहा है प्लस फाइव थर्टी और ये इंडिया का होता है, तो मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया करता हूँ। चूंकि हमारा ब्लॉग इंडिया का है तो इसीलिए हमने यहाँ पे टाइम जोन भी इंडिया का किया है कि जो भी डेट और टाइम शो हो वो इंडियन में ही शो हो। तो ये सारी चीजें आपको देख लेनी है कि अगर आपको इनकी जरूरत है या नहीं है। बाकी आप यहाँ पे इनेबल सर्च डिस्क्रिप्शन आपको जरूर करना है। ये चीज आपको इनेबल और डिसेबल क्यों करनी है वो चीज भी मैं यहाँ पे बता दिया करता हूँ। जैसे हम यहाँ पे किसी भी पोस्ट में जाते हैं, यहाँ पे अभी कोई भी पोस्ट नहीं है, आप यहाँ पे जैसे ही न्यू पोस्ट यहाँ पे क्रिएट करते हैं तब आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके लिए कोई भी डिस्क्रिप्शन लिखने की जगह नहीं आ रही है। और जो भी डिस्क्रिप्शन जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया था और आप यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी टाइप का जो ये आपको एक स्मॉल डिस्क्रिप्शन अगर आप कोई डिफॉल्ट डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे एक और डिस्क्रिप्शन बॉक्स लेके आने के लिए आपको उस ऑप्शन को इनेबल करना पड़ता है। तो जैसे कि जहां पे हम सेटिंग में थे वहां पे ही हम जाया करते हैं और अभी मैं आपको वो चीज इनेबल करके भी यहाँ पे दिखा दिया करता हूं। तो जैसे कि हम यहाँ पे इनेबल करते हैं, अभी मैंने इसको इनेबल कर दिया और आप यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग हमारी सेव हो गई। अब हम यहाँ पे अगर पोस्ट पे जाया करते हैं और यहाँ पे अगर हम इस पोस्ट को एडिट करते हैं तब आप यहाँ पे देखेंगे कि एक डिस्क्रिप्शन का बॉक्स भी यहाँ पे साइड में आना शुरू हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं सर्च डिस्क्रिप्शन का बॉक्स आ गया। अब आप यहाँ पे डिफॉल्ट कोई भी डाल सकते हैं जो भी आप सर्च इंजन में दिखाना चाहें, तो ये सारी चीजें आप कर सकते हैं। अभी इसके लिए फिलहाल मैं क्लोज कर दिया करता हूं एंड then हम फिर से यहाँ पे सेटिंग पे चलते हैं। तो आपको ये मेटा टैग और मेटा डिस्क्रिप्शन आपको इनेबल करके रखना है। इसके बाद अगर आप कस्टम 404 यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे कस्टम रिडायरेक्शन करना चाहते हैं वो सारी चीजें आप यहाँ पे कर सकते हैं। ये सारी चीजें आपको अभी जरूरत नहीं पड़ेगी, आगे की ट्यूटोरियल्स में मैं आपको बताऊंगा कि कभी आप किसी भी ब्लॉग का यूआरएल चेंज करते हैं तब आपको कस्टम रिडायरेक्शन की भी जरूरत पड़ सकती है। तो ये सारी चीजें जो हैं वो हम फ्यूचर में देखेंगे कि आपको यहाँ पे एड टीएक्सटी अगर ऐड करना है तो वो सारी चीजें आपको कैसे करना है। तो ये सारी चीजें अभी के लिए हम डिफॉल्ट छोड़ दिया करते हैं। जो भी आपकी प्राइमरी सेटिंग थी वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी है और वही चीज आपको करनी है। उसके बाद आपको बाकी सारी चीजें आपको डिफॉल्ट छोड़ देनी है।